Subscribe to my channel for more amazing content.
Hello guys, स्वागत है आप सब लोगों का मेरे चैनल पर। दोस्तों कुछ ही दिनों पहले Xiaomi ने जो है Qled TV का ऑफिशियल उनका जो ट्विटर अकाउंट है दोस्तों वहां पे थोड़ा बहुत लीक बता दिए थे कि हाँ भाई चलो कुछ ना कुछ हमारा नया प्रोडक्ट आना है। और आज जो है ये क्लियर हो चुका है कि Xiaomi का Qled TV जो है दोस्तों इंडिया पे लॉन्च होने वाला है। इससे पहले दोस्तों आप इस चीज को खरीदने का डिसीजन बनाए, डेफिनेटली दोस्तों अभी भी जो बहुत सारे इसके क्रूशियल स्पेक्ट्स हैं वो अभी तक छुपे हुए ही हैं और ये जो है आपको आने वाले दिनों में ही पता लगेंगे। लेकिन कुछ ऐसी चीजें हैं दोस्तों जो कि आप लोगों को कंसीडर करनी चाहिए, जो मैं बता रहा हूं आप इसे जरूर सुनिए, क्योंकि टीवी लेना दोस्तों it's not an easy decision. Unlike mobile का क्या होता है दोस्तों, जैसे कि दो या तीन साल में चेंज होता रहता है, लेकिन अगर आप एक अच्छे स्पेक्स वाली टीवी लेते हैं दोस्तों तो वो जो है कम से कम आपको सात या आठ, कभी-कभी तो दस साल भी आराम से चल जाती है। तो बने रहिए दोस्तों मेरे इस वीडियो में आखिरी तक, और आपको अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो बिल्कुल लाइक कीजिए मेरे इस वीडियो को। Now launch and availability सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं दोस्तों। सोलह दिसंबर को जो है दोस्तों आप लोगों को बारह बजे तक यहाँ पे लगभग ये टीवी मिल जाएगा। फ्लिपकार्ट हुआ, एमआई स्टोर हुआ और एम आई डॉट कॉम पे जो है इसको आपकी जो है अवेलेबिलिटी आपको देखने को मिलेगी। Xiaomi जाना जाता है दोस्तों premium features at an affordable price. Now इसी चक्कर में दोस्तों होता क्या है कि Xiaomi को अलग-अलग कुछ कॉर्नर कट करने पड़ते हैं और वो कुछ ऐसे कॉर्नर कट करता है दोस्तों कि मीन्स कंज्यूमर के एक्सपीरियंस को उससे ज्यादा फर्क ना पड़े। लेकिन टीवी के केस में जो होता है दोस्तों ये काफी ज्यादा उल्टा हो जाता है, क्योंकि टीवी के केस में क्योंकि आप अकेले टीवी यूज नहीं कर रहे हैं, आपके बहुत सारे परिवार वाले जो है टीवी को यूज करते हैं, तो उस केस में जो है यहाँ पे एकदम चीजें पलट जाती हैं। नाउ बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे जो फॉर्मेट कौन सा आप लोगों को सपोर्ट होने वाला है, H D R ten plus Dolby Vision in case of video, audio में डॉल्बी ऑडियो और D T S H D जो है साउंड आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। अपार्ट फ्रॉम that आपको दोस्तों यहाँ पे पैचवॉल इंटरफेस थ्री पॉइंट फोर मिल जाएगा, जो कि एंड्रॉइड बेस्ड ही आपको देखने को मिलता है, जिसमें आपको इनहेंस्ड मेन्यू सिस्टम और बेटर यूजर इंटरफेस देखने को मिल जाता है। ये दोस्तों मैंने जो है यहाँ पे फोटो डाली है, उनके जो ऑफिशियल हैंडआउट है वहां से मुझे ये मिली। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं दोस्तों कुछ यहाँ पे जरूरी चीजें लिखी गई हैं। नाउ कुछ एक ऐसे सवाल हैं दोस्तों जो कि आप लोगों को अभी तक मालूम नहीं है, इनफैक्ट किसी को भी मालूम नहीं है। नाउ कभी आपने सोचा है दोस्तों कि सैमसंग की क्यूलेट जो होती है दोस्तों लगभग नब्बे हजार एक लाख तक की ऐसी जाती है, न्यूअर मॉडल, पुराने मॉडल का मैं नहीं बोलूंगा because वो डिपेंड करता है कि कब आप उसे खरीदते हैं, कभी-कभी वो हेवीली डिस्काउंट में भी रहती है। लेकिन यहाँ पे जो है दोस्तों बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि इसकी जो प्राइसिंग होगी forty two fifty thousand rupees होगी। लेकिन दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर इसको Xiaomi बहुत प्रॉपर तरीके से करता है, प्रॉपर, ठीक है, टीवी बस जल्दीबाजी में बना देना इज अनदर थिंग, लेकिन उसमें प्रॉपर चीजें डालना वो एक अलग चीज हो जाती है। तो इसकी प्राइसिंग जो है लगभग साठ हजार से ऊपर ही आप लोगों को देखने को मिलेगी। इसमें इन लोगों ने लिखा हुआ है दोस्तों कि यहाँ पे जो है H D M I two point one, auto low latency mode, E A R C.
AV one, ये सब जो है दोस्तों आप लोगों को सपोर्ट देखने को मिलेगा। अब ये फीचर जो है दोस्तों थोड़े हैवी फीचर्स हैं एंड स्पेशली जो दोस्तों ज्यादातर लोग जो गेमिंग करते हैं वो इन फीचरों का जो है दोस्तों उपयोग कर पाएंगे। फॉर नॉर्मल मीडिया कंटेंट मुझे नहीं लगता ये जो फीचर्स हैं उतने ज्यादा प्रोडक्टिव हैं या फिर उतने ज्यादा वैल्यू फॉर मनी है, लेकिन फॉर गेमिंग पर्पस ये जो फीचर्स हैं काफी ज्यादा अच्छे हैं। तो अब मैं बात करता हूं दोस्तों कि रिफ्रेश रेट इसका क्या होगा। HDMI 2.1 देना और इत्यादि ये सब जो फीचर्स दिए हुए हैं, इतने सब फीचर्स दोस्तों यूज में तभी आएंगे जब रिफ्रेश रेट जो होगा दोस्तों 60 से बढ़कर जो है दोस्तों 120 हर्ट्ज यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलेगा। अब 120 हर्ट्ज जो होता है दोस्तों, ऐसा नहीं है कि इस डिस्प्ले की रिफ्रेश रेट बढ़ा दी काम हो गया, इसके साथ में जो है दोस्तों आप लोगों को पैनल की ब्राइटनेस भी बढ़ानी पड़ती है। मैं चाहता हूं कि पैनल की जो ब्राइटनेस होती है वो जो है वो कितने नीट्स की होगी, तो समवेयर आई थिंक पैनल की ब्राइटनेस 800 से 900 नीट्स होनी चाहिए, so as to be a proper QLED TV. उसके बाद में दोस्तों बात आती है इस पैनल की कलर एक्यूरेसी क्या होगी, जो तो अभी तक जो है मालूम नहीं चली है, और क्या ये जो टीवी है वो माइक्रो डिमिंग सपोर्ट करेगा, अगर करेगा भी तो इसके जोन्स कितने सारे होंगे। नाउ अब दोस्तों क्योंकि ये Qled tv है तो हो सकता है कि इसके लिए इन लोगों ने जो है अलग से ही कुछ एक चिपसेट डिजाइन किया हुआ हो जो कि इतने ज्यादा जो पिक्सल्स पुश करने होते हैं दोस्तों उसको वो इजीली कर सके। तो अभी तक ये भी जो है अभी तक बात अंधेरे में है। Now build quality, build quality is something दोस्तों जो कि काफी नेग्लेक्ट की जाती है, बट मैं बताना चाहता हूं दोस्तों टीवी आजकल पुराने डब्बे जैसा नहीं रह गया है, आजकल वो जो है घर में एक आर्ट फॉर्म की तरह रहता है। और क्योंकि Xiaomi का मोस्ट ऑफ द मार्केट जो है दोस्तों यहाँ पे ऑनलाइन ही रहता है, तो ये चीजें जो हैं छूट जाती हैं। लेकिन क्योंकि ये MI स्टोर पे भी आप लोगों को देखने को मिलेगा तो डेफिनेटली फ्रेंड्स जिस दिन लॉन्च होता है उस दिन तो पता लग ही जाएगा, लेकिन आपको नहीं पता लगता है तो आप जरूर जो है उनके MI स्टोर में जाके इसको एक्सपीरियंस कीजिए कि टीवी मेटालिक है या फुल्ली प्लास्टिक आपको देखने को मिल जाता है। नाउ बात करते हैं साउंड आउटपुट की, जो कि ये लोग काफी ज्यादा क्लेम कर रहे हैं, एकॉस्टिक साउंड ऐसा कुछ ये लोग क्लेम कर रहे हैं दोस्तों। तो यहाँ पे दोस्तों 20 वॉट तो 20 वॉट ही है, अल्टीमेटली आप उसमें कितनी भी ऑप्टिमाइजेशन कर ले दोस्तों, 20 वॉट तो 20 वॉट ही होता है, 30 वॉट तो 30 वॉट ही होता है। तो इसके कॉम्पिटिशन में जो भी Qled tv उतरी है दोस्तों वो लगभग 30 वॉट से जो है ऊपर ही साउंड प्रोवाइड कर रही है, which I think is sufficient for providing and mesmerising experience. Now इसमें दोस्तों लिखा हुआ है कि एकूस्टिक एक्सपीरियंस, तो मुझे लगता है दोस्तों कि ये लोग है क्वाड स्पीकर सेट ला सकते हैं, और ये जो है दोस्तों हो सकता है कि पैनल के पीछे स्पीकर लगा दे, जैसे कि सोनी लगाती है दोस्तों, ताकि वाइब्रेशन से जो है काफी ज्यादा और साउंड आपकी पुश हो सके। फिर बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे रैम और स्टोरेज की, क्योंकि ये एक प्रीमियम मॉडल है दोस्तों। अब M I TV four X pro ऐसे करके कुछ एक मॉडल है दोस्तों जो कि इंडिया में अभी तक Xiaomi का सबसे महंगा टीवी है। अब उससे दोस्तों अपने को ये टीवी महंगे में बेचना है तो रैम और स्टोरेज जो है एक प्राइमरी यूएसपी बन जाता है दोस्तों, जो कि ऑनलाइन दिखाया जा सकता है। तो I think four GB RAM and sixty four GB का स्टोरेज आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा।
अब बात आती है दोस्तों पैनल की 55 इंच, 65 इंच, 75 इंच, क्योंकि 55 इंच तो बोला गया है, तो आगे आने वाले कुछ टाइम में हो सकता है आपको 65 इंच या फिर 75 इंच भी देखने को मिले, but I think it's little bit of doubtful, क्योंकि अभी भी कंज्यूमर मार्केट 65 और 75 इंच में जो है अपनी पकड़ धीरे-धीरे बना रहा है। और दोस्तों ये जो है मैंने मीडिया से ढूंढ के निकाला हुआ है कि हो सकता है जो प्रोसेसर का नाम हो एमोलॉजिक T nine nine seventy two processor हो, जो कि आप लोगों को दिख सकता है दोस्तों, माली का ये फोर फिफ्टी एम पी है क्वाड कोर प्रोसेसर के साथ में।